अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Bakri Eid special mutton kandi gosht की recipe, जो बनाने में तो बहुत इजी है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। अगर आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं तो ये स्टार्टर उनको बनाकर खिलाइए, सच में आपके फ़ैन हो जाएंगे और आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं हमने इस टेस्टी सी रेसिपी को कैसे बनाया। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर चाहिए 800 ग्राम गोश्त। तो देखिए हमने यहाँ पर Boneless Mutton ले लिया है, इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में करा लिया है। ये देखिए छोटे छोटे पीसेस रखने हैं और अच्छे से इसको हमने धो लिया है। पहले हम इसको गलाएंगे, मतलब थोड़ा सा टेंडर करेंगे। तो इसके लिए प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। तो सारा गोश्त हमने प्रेशर कुकर में ऐड कर दिया। अब इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे और अब ऐड करेंगे garam masala powder half teaspoon. यहाँ पर हमने ले ली है चार से पाँच हरी मिर्च, इसको हमने इस तरह से कूट लिया है, तो ये ऐड कर देंगे। ये कम तीखी वाली हैं। और अब हाफ कप दही ऐड कर देंगे। तो ग्राम से नापेंगे तो सौ ग्राम दही है। अब खूब अच्छे से सभी चीज़ों को हमें यहाँ पर मिक्स कर लेना है और इसमें कोई पानी वगैरह ऐड नहीं करना है। गोश्त अपना पानी रिलीज़ करेगा, दही अपना पानी रिलीज़ करेगा, तो उसी में ये पक जाएगा, मतलब कुक हो जाएगा जितना हमें गला हुआ ये चाहिए। तो अच्छे से मिक्स कर लिया, अब लिड से कवर कर दिया। और यहाँ पर हमने एक विसिल हाई फ्लेम पर लेना है और 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ देना है पकने के लिए। 10 मिनट बाद आप इसको खोलकर देख लीजिएगा, इसका प्रेशर निकाल कर कि इसमें पानी है कितना और ये कितना गला है। तो यहाँ पर हम चेक कर लेंगे। देखिए 10 मिनट हो गए थे लो फ्लेम पर पकते हुए, एक विसिल हमने हाई फ्लेम पर लिया था। उसके बाद यहाँ पर देखिए कितना सारा पानी रिलीज़ कर दिया है गोश्त ने। अब फ्लेम को ऑन करेंगे और सारा पानी यहाँ पर ड्राई कर लेंगे। बिल्कुल ड्राई नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा सा पानी रहना चाहिए, क्योंकि बाद में हम इसमें कॉर्नफ्लावर वगैरह डालेंगे, मसाले डालेंगे, तो हमें थोड़ा सा लिक्विड चाहिए। तो इस तरह से देखिए हमने इसको ड्राई कर लिया, थोड़ा थोड़ा सा इसमें ये पानी है। अब इसमें जाएंगे मसाले। तो देखिए वन टीस्पून काला नमक ऐड करेंगे, one teaspoon chaat masala powder, two teaspoon chilli flakes add करेंगे और वन टीस्पून यहाँ पर हमने कसूरी मेथी ली है रोस्ट कर कर, वन टीस्पून लिया है मोटा कुटा हुआ धनिया, वन फोर टी स्पून लेना है मैं food colour, red food colour है, ये चाहें तो डालें वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो ये चला जाएगा। और वन टीस्पून पहले हमने नमक ऐड कर दिया था, अभी हमने काला नमक ही ऐड किया है। अब ऐड करेंगे बाइंडिंग के लिए हम यहाँ पर दो बड़े चम्मच यानी टू टेबल स्पून मैदा ऐड करेंगे और थ्री टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे, या फिर आप इसकी जगह अरारोट पाउडर भी ले सकते हैं, कॉर्नफ्लावर नहीं है तो। तो देखिए हमने ये ऐड कर दिया है। अब इन सभी चीज़ों को हमें खूब अच्छे से मिक्स कर लेना है और देख लेना है कि इसमें अगर बाइंडिंग कम लगे तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर और मैदा की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। अब खूब अच्छे से मिक्स कर लिया। अब देखिए यहाँ पर हमने ये टूथपिक ले ली है और इसमें एक एक हम ये बोटियाँ लगा लेंगे। जितने भी इंग्रेडिएंट इस रेसिपी में मैंने यूज़ किए हैं, लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। तो देखिए एक एक बोटी उठाकर इस तरह से हम इसमें लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो सभी हम स्टार्टर इसी तरह तैयार कर लेंगे।
और ये देखिए सभी बोटियाँ हमने टूथपिक में लगा ली हैं। अब इनको करना है हमें फ्राई। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने ऑयल गरम कर लिया। पहले हमने इसको हाई फ्लेम पर गरम किया, उसके बाद फ्लेम को अभी हमने लो कर दिया है। तो लो फ्लेम पर एक से दो मिनट सेकेंगे ताकि अच्छे से इसमें जो कोटिंग है ना वो लग जाए। और देखिए बिल्कुल भी इसकी कोटिंग उतरेगी नहीं। तो यहाँ पर देखिए अभी लो फ्लेम पर सिर्फ दो मिनट हुए हैं। अब फ्लेम को थोड़ा सा हाई करेंगे। हाई फ्लेम पर हमने दो मिनट और फ्राई कर लेना है ताकि एकदम अच्छा सा ये क्रिस्पी सा हो जाए। पहले हम दो मिनट लो फ्लेम पर, उसके बाद दो मिनट हाई फ्लेम पर, चार से पाँच मिनट में ये देखिए इस तरह से फ्राई हो जाएगा। और यहाँ पर मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाना चाहूँगी। ये देखिए कितना क्रिस्पी ये बनकर तैयार हुआ है, ये देख सकते हैं। तो बस जब आप इस रेसिपी को बनाएंगे तो आपको खाकर मज़ा आ जाएगा और बनाने में तो बहुत इजी है। तो यहाँ पर अब हमने सर्व कर लिया है, सभी हमने फ्राई कर लिया था ग्रीन चटनी के साथ। इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है। तीन तरह की मैंने चटनियाँ आपके साथ शेयर की हुई हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर चैनल पर सर्च कर कर भी आप देख सकते हैं रुतबा खान चटनी रेसिपी। तो ये आ जाएंगे। बस इस पर डालेंगे देखिए हम चाट मसाला पाउडर, नींबू, क्योंकि चाट मसाले और नींबू के बिना तो ये रेसिपी अधूरी है। यहाँ पर देखिए मैं आपको तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी कितना सॉफ्ट और टेंडर ये बनकर तैयार हुआ है गोश्त। ये देखिए तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है और इस बकरा ईद पर आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर आपके घर में मेहमान आ रहे हैं, आपने दावत की है, तो ये स्टार्टर अपने मेन्यू में ज़रूर शामिल कीजिएगा। और आज की मेरी ये रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। और बकरा ईद से रिलेटेड बहुत सारी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, कलेजी की, बिरयानी की, कौरमे की, तो आप चेक कर सकते हैं, शामी कबाब की, सीख कबाब की। तो रेसिपी पसंद आई हो तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।